बिहार के लोगों के लिए अब चरित्र प्रमान पत्र बनवाना काफी आसान हो गया है अब यहां के लोगों को चरित्र प्रमान पत्र बनवाने के लिए पुलिस विवाग के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी घर बैठे भी अब आप ओनलाइन आवेदन कर प्रमान पत्र की प्राप्ति कर सकते हैं बता दे कि सरकार की नई योजना के नुसार अब आवेदकों को घर बैठे ही उनके इमेल या मोवाइल के जरिये प्रमान पत्र की डिजिटल कॉपी दे दी जाएगी ग्री विवाग के दौरा सभी जिलों के डीम, एससपी और एसपी को इस बावत निर्देश को जारी करने को कहा गया है चरितर प्रमान पत्र की ओनलाइन कॉपी बिहार लोक श्रेवा के अधिकार के तहट 14 दिनों में मोवाइल वा इमेल पर भेजनी है बता दे कि पहले चरितर प्रमान पत्र प्रवाप्त करने के लिए लोगों को थानों का चकर लगाना परता था जिससे देखते वे पिछले साल ग्री बिभाग के दौरा चरяतर प्रमान पत्र के निर्मान को लेकर राज़्टिय सूचना विज्ञान केंदर की सहायता से सर्विस प्लस पोर्टल बनाया गया जिसके बाद अब लोगों के लिए चरितर प्रमान पत्र बनावाने की ओनलाइन आवेदन करने की विवस्ता सुरू कर दी गई है अब ओनलाइन आवेदन के साथ प्रमान पत्र बन जाने पर लोगों को उसकी डिजिटल कॉपी घर बैठे मिल सकेगी अब आवेदकों को चरेतर प्रमान पत्र को पाने के लिए सर्विस प्लस पोर्टल पर जाकर ओनलाइन फॉर्म भरना होगा उस फॉर्म को भरने के दौरान ही आवेदकों को अपना नाम पता आदी के साथ मोबाइल नमबर और इमेल आईडी के जानकारी देनी होगी ओनलाइन प्रमान पत्र आवेदक को उपलत कडाने के लिए दो हफते की समय सीमा तैक की गई है वहीं अगर हम पुलिस अधिक छक्के कार्याले में प्रमान पत्र बनाने की बात करें तो वहन 14 दिनों के अंदर चरेतर प्रमान पत्र बनाने का प्रावधान है ऐसा ना करने पर संबंधित दोसी पधादिकारी पर प्रति दिन 250 रुपे के हिसाब से फाइन लगाया जाएगा बता दे कि दोसी पधादिकारी से एक बार में कम से कम 500 रुपे और अधिक्तम से अधिक्तम 5000 रुपे तक फाइन लेने का प्रावधान है इसके साथ ही ग्रीविवाग के दोरा अफसरों को यह भी निर्देश दिया गया है कि वह इसकी मोनिटरिंग करते रहें आज के लिए इतना ही धन्यवाद